सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश कुमार। तो जैसा कि आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि अगर आप लोग किसी भी नए लाभार्थी को पोषण ट्रैकर ऐप में जोड़ रहे हैं तो वहाँ पे उस लाभार्थी का नाम शो नहीं कर रहा है, तो उस कंडीशन में आपको क्या करना है, इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। हम आपको यहाँ पे एक लाभार्थी का नाम भी ऐड करके दिखाएंगे और यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही है उसके बारे में भी आपको यहाँ पे समझाएंगे। तो वीडियो में आप सभी लोग बने रहिए, वीडियो को आप लोग कंप्लीट देख लीजिएगा। अगर आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक कर दीजिएगा, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। देखिए, सबसे पहले यहाँ पे हम बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज में आएंगे। यहाँ पे बेनिफिशरी वाली कैटेगरीज में आके यहाँ पे किसी भी लाभार्थी का आप लोग new registration कर रहे हैं तो एक प्रॉब्लम भी आपको देखने को मिलेगी, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। और जैसे कि यहाँ पे हम चलिए एक गर्भवती महिला का जो नाम है वो यहाँ पे ऐड करके आपको दिखा रहे हैं। और जैसे कि आप लोग ऐड कर रहे होंगे तो यहाँ पे उस लाभार्थी का नाम ऐड होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे ऐड नहीं हो रहा है। तो ये क्यों ऐड नहीं हो रहा है और ये कब तक ऐड होगा, इसके बारे में भी हम लोग इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम new registration वाले पे क्लिक करेंगे और new registration वाले पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का पेज ओपन हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे पहला ऑप्शन जो है नेम ऑफ प्रेग्नेंट वुमेन, यानी कि जो गर्भवती महिला है उसका नाम आपको यहाँ पे डाल देना है फर्स्ट वाले कॉलम में। दूसरे कॉलम में आपको डालना है उसके पति का नाम। तीसरे कॉलम में आपको डालना है आधार संख्या। आधार संख्या आपको आधार कार्ड से मिला के डालना है, यानी जिस प्रकार से आपके आधार कार्ड पे, यानी कि उस गर्भवती महिला के आधार कार्ड पे आधार संख्या दिया रहेगा, उसी प्रकार से आपको यहाँ पे उसका आधार संख्या दर्ज करना है। फिर उसके बाद नीचे आएंगे, यहाँ पे हेल्थ आईडी को नहीं डालना है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ में आपको आधार कार्ड के अनुसार ही डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाला जाएगा। फिर यहाँ पे आपको मोबाइल नंबर डालना है। उसके बाद यहाँ पे आपसे पूछेगा आप कितने महीने से गर्भवती हैं, यानी कि उस गर्भवती महिला का जो मंथ चल रहा है कितना मंथ का है। तो आपको यहाँ पे एरो वाले पे क्लिक करना है। यहाँ पे छोटा सा एरो का निशान आपको दिखेगा, इस पर क्लिक करके आपको जो भी मंथ हो उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। फिर यहाँ पे नीचे आपसे पूछेगा क्या यह आपकी पहली गर्भावस्था है, तो आपको हाँ और नहीं सिलेक्ट करना है। फिर आपसे आगे पूछेगा क्या पहले गर्भपात हुआ, तो गर्भपात हुआ है तो हाँ करेंगे, नहीं हुआ है तो नहीं करेंगे। उसके बाद यहाँ पे जो एल एम पी डेट होता है, यानी कि मासिक धर्म जो है उसका कब हुआ था, उसका यहाँ पे डेट डालेंगे और यहाँ पे सबमिट करेंगे। चलिए यहाँ पे फटाफट से हम सभी डिटेल्स भर लेते हैं, उसके बाद आपको आगे समझाते हैं। तो यहाँ पे हमने उस लाभार्थी का यानी उस गर्भवती महिला का सारा डिटेल्स डाल दिया है। डालने के बाद यहाँ पे जो सबमिट का ऑप्शन है तो हम लोग इस सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। जैसे यहाँ पे हम सबमिट करेंगे तो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हो जाएगा।
तो रिकॉर्ड सक्सेसफुली ऐड हो चुका है और यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि उस लाभार्थी का नाम ऐड हुआ है कि नहीं हुआ है। तो देख सकते हैं यहाँ पे हमने सविता देवी का नाम ऐड किया है, लेकिन यहाँ पे उस लाभार्थी का नाम हमें दिखाई नहीं दे रहा है। जैसे कि यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे जो रिफ्रेश वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, एक बार आपको रिफ्रेश वाले ऑप्शन पे भी आपको क्लिक कर लेना है ताकि पेज रिफ्रेश होके जिस लाभार्थी का नाम हमने ऐड किया है वो यहाँ पे ऐड हो जाए। तो यहाँ पे देखिए ऐड नहीं हुआ है। और जैसे कि मान लीजिए कि उस लाभार्थी का यहाँ पे नाम नहीं शो कर रहा है तो हम यहाँ फिर से registration करने जाएंगे तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है। यहाँ पे हम लोग फिर से जितने भी डिटेल्स हैं उसको भर के और यहाँ पे सबमिट करेंगे तो आपका सबमिट नहीं होगा और यहाँ पे आपका एक नोटिफिकेशन ऊपर में देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे जो नोटिफिकेशन का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं वाईफाई जैसा, तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए क्या दिखा रहा है, Savita Devi beneficiary Aadhaar already exist, यानी कि आपने इस लाभार्थी का जो new registration है वो एक बार कर दिया है तो आप दोबारा यहाँ पे उसका registration नहीं करेंगे। आपको थोड़ा सा यहाँ पे वेट कर लेना है। जैसे कि इसमें सर्वर की इशू हो सकती है या कुछ प्रॉब्लम हो सकती है जिसके कारण आपका वहाँ पे नाम शो नहीं कर रहा है, तो आपको क्या करना है, एक दिन का आपको वेट कर लेना है। एक दिन के बाद आपकी जो ये लाभार्थी है वो यहाँ पे ऐड हो जाएगी। तो उसके बाद आप उसका आधार वेरीफाई भी कर सकते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए उस लाभार्थी का नाम यहाँ पे ऐड हो जाता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे आ, उसके नाम के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको वेरीफाई करने का ऑप्शन मिल जाएगा, तो आप लोग इस पर क्लिक करके उस लाभार्थी का आधार वेरीफाई कर सकते हैं। तो हमने आपको इस वीडियो में बता दिया कि आप किसी भी लाभार्थी का new registration करेंगे तो आपको क्या प्रॉब्लम आ सकती है और ये प्रॉब्लम कब तक ठीक होने वाली है। अगर आप लोग दोबारा registration करना करने जाएंगे तो यहाँ पे एक जो वाईफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, यहाँ पे आपको एक नोटिफिकेशन दे देगा, यानी कि आप लोग एक बार से ज़्यादा लाभार्थी का नाम नहीं जोड़ सकते हैं। तो आपको थोड़ा सा वेट कर लेना है, जल्द ही ये प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।